नमस्कार, आप देख रहे हैं वी Time News. बढ़ते हैं झारखंड की खबरों की ओर।
पतंजलि परिवार योग समिति हरिद्वार के तत्वाधान में पतंजलि 28वां स्थापना दिवस के शुभ अवसर पर सुबह योग शिविर किया गया। उसके बाद गरीब असहाय दिव्यांग बुजुर्ग माता पिता को निशुल्क गर्म वस्त्र कंबल वितरण किए गए। यह कार्यक्रम के मुख्य अतिथि योगाचार्य योगी सुषमा सुमन थी। यह कार्यक्रम वार्ड नंबर एक रोहिणी टांड में की गई। योगी सुषमा सुमन ने कहा, कड़ाके की ठंड पड़ रही है, जरूरतमंदों को कंबल देने का काम पतंजलि परिवार कर रहा है। मानव सेवा ही सबसे बड़ा सेवा है और आज स्थापना दिवस के शुभ अवसर पर यह कार्यक्रम किया गया। सुषमा सुमन ने कहा कि आज से सभी प्रखंडों से लेकर पूरे भारत में किया गया पतंजलि आज शून्य से लेकर शिखर तक सफर किए। योग, आयुर्वेद, स्वदेशी व्यवस्था, परिवर्तन, राष्ट्रभक्ति, सनातन धर्म, वैदिक शिक्षा पूरी कड़ी मेहनत के साथ परम पूज्य स्वामी रामदेव महाराज ने सफल पाए। आज अंतर्राष्ट्रीय योग दिवस 21 जून 2015 पूरा विश्व स्वास्थ्य के प्रति जागृत हुआ। आज से भारत का संस्कार पूरा संसार अपना रहा है। बहुत गर्व की बात है और कड़ी मेहनत करने से भारत आत्मनिर्भर बन रहा है। आगे और विश्व को सभी जरूरतमंदों का सामान भारत देगा। स्वामी रामदेव महाराज जी ने संकल्प ले चुके हैं अंतिम व्यक्ति तक योग पहुंचाना और स्वदेशी को अपनाना और यज्ञ हवन भी करना, जो पुराने हमारे पद्धति थी, ऋषि मुनि समय से जो चली आ रही थी, फिर पुनः वापस लाना है। भारत जाग रहा है और इसे जगाने की जरूरत है। योगी प्रदीप कुमार सुमन ने बताया, कोडरमा जिले में लगातार निःशुल्क सेवा, चाहे जड़ी बूटी वितरण हो, योग निःशुल्क शिविर लगाना हो या फिर आयुर्वेद की दवाइयाँ निःशुल्क बांटना, घर घर जाकर बीमार व्यक्तियों से मिलकर के जागृत करना, यह काम चल रहा है और आगे चलते रहेगा। We Time News के लिए कोडरमा से कौशल पांडे की रिपोर्ट।